हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। मैं संदीप परमार अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम फिर से एक बार बात करेंगे DGT कॉइन यानी korvio के DGT coin के बारे में, क्योंकि जिस तरीके से प्राइस में भारी गिरावट देखने को मिल रही है, तो फिर हम आज आपके लिए एक वीडियो लेके आए हैं और बात करते हैं DGT coin पे। तो फ्रेंड्स, अभी बहुत ऐसे लोग हैं हमारे चैनल पर भी लोग कमेंट कर रहे हैं और वो लोग कमेंट कर रहे हैं कि korvio बहुत बड़ा स्कैम है और जिसमें बहुत सारे लोगों का काफ़ी सारा यानी लाखों रुपए डूब चुके हैं। तो जिस तरीके से प्राइस में गिरावट देखने को मिल रही है और भारी गिरावट देखने को मिल रही है, ऐसे में जो इन्वेस्टर हैं वो अगर स्कैम ना कहें तो क्या कहें, क्योंकि उनकी मेहनत की गाड़ी कमाई इस वक्त उन्हें डूबते हुए दिख रही है, तो उनका स्कैम इसे कहना बिल्कुल लाजमी है। और आगे चल के इस पर बात करते हैं कि क्या ये एक स्कैम है या फिर एक सोची समझी चाल थी जिसमें लोगों का पहले पैसा इन्वेस्ट कराया गया, उसके बाद korvio यानी DGT coin लॉन्च किया गया, लोगों को कॉइन दिए गए और बाद में उसके प्राइस को एकदम से धड़ाम नीचे गिरा दिया गया, जिसकी वजह से लोगों का बहुत सारा पैसा डूब गया। तो फ्रेंड्स, अगर हम पिछले तीन दिन की बात करें यानी 26, 27, 28, तो DGT के कॉइन में भारी गिरावट देखने को मिल रही है। यानी जो प्राइस है पॉइंट डबल जीरो वन से पॉइंट डबल जीरो वन वन, यानी पहले point double zero one four था, उसके बाद काफ़ी गिरावट देखने को मिली और पॉइंट डबल जीरो अभी वन वन प्राइस है। तो इन फ्यूचर अगर इसी तरीके से गिरावट अगर और भी आती रही तो पॉइंट के बाद ये कहना मुश्किल होगा कि प्राइस में कितने सारे जीरो ऐड हो जाएंगे, क्योंकि बिल्कुल भी कोई भी उछाल नहीं दिख रहा है। तो दोस्तों, अगर हम प्राइस की बात करें या फिर प्राइस एनालिसिस की बात करें तो जनवरी 2022 से जो प्राइस थे 1.2 डॉलर के, उसमें आप देख सकते हैं कि भारी गिरावट देखने को मिली। और जनवरी मंथ में जिस तरीके से प्राइस ने काफ़ी अपने आप को सस्टेन किया था, थोड़ा सा होल्ड किया था, तो एक उम्मीद बनी थी या फिर एक मोमेंटम था कि कहीं ना कहीं प्राइस में थोड़ी सी उछाल देखने को मिलेगा, लेकिन कंटिन्यूस उसके बाद लगातार भारी गिरावट देखने को मिली और प्राइस अपने आप को बिल्कुल भी सस्टेन नहीं कर पा रहा है और गिरावट कंटिन्यू रही। और अगर हम फरवरी मंथ की बात करें तो फरवरी मंथ के लास्ट तक ये प्राइस गिर के पॉइंट डबल जीरो वन डॉलर तक पहुंच गए। अब इसके बाद ये प्राइस आगे कहाँ जाने वाले हैं ये कहना बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि भारी गिरावट जिस तरीके से देखने को मिल रही है। तो अभी जो एग्जिस्टिंग Investors हैं उन्हें क्या करना चाहिए?
तो फ्रेंड्स, जो अभी एग्जिस्टिंग Investors हैं उन्हें क्या करना चाहिए, उससे पहले बताने के लिए हम आपको बता देते हैं कि जो प्राइस है उसमें भारी गिरावट देखने को मिल रही है और पॉइंट टू से पॉइंट वन डॉलर जनवरी मंथ के लास्ट में आ गए थे और उसके बाद अभी पॉइंट डॉलर से जो प्राइस हैं वो काफ़ी गिर चुके हैं। तो अब ये कहना मुश्किल होगा कि इसके प्राइस में कब आपको एक तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि भारी गिरावट का सामना करना पड़ रहा है कॉइन के प्राइस को। और आप देख सकते हैं कैंडल्स के थ्रू, ये बार के थ्रू कि प्राइस कितने नीचे जा रहे हैं और अभी करंट में point double zero one one four seven है। और अगर इन फ्यूचर में हम प्राइस की बात करें तो ये आपको पॉइंट डबल जीरो वन, उसके बाद आपको पॉइंट ट्रिपल जीरो फाइव तक जाते हुए दिखेंगे। तो जो अभी एग्जिस्टिंग Investors हैं उनके लिए काफ़ी पैनिक सिचुएशन आने वाली है, तो आपको पर घबराना नहीं है, आप अपने कॉइन को होल्ड करते रखें। और आपको मंथली या वीकली अगर आपको कॉइन और ऐड हो रहे हैं आपके वॉलेट में तो आपको सेल नहीं करना है, आप उनको होल्डिंग रखें। लेकिन अगर आपको और पैसा लगाना है तो उसके लिए अभी हम आपको सजेस्ट करेंगे कि अभी आप और पैसे ना इन्वेस्ट करें। इसीलिए जो एग्जिस्टिंग Investors हैं ना तो वो सेल करें और ना ही और पैसे इन्वेस्ट करें। जो न्यू इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं उनको तो हम बिल्कुल ही मना करेंगे, क्योंकि आने वाले समय में अब ये देखना होगा कि कोर्ट का क्या फैसला आता है या फिर जिन लोगों ने कंप्लेंट की है korvio के लिए उनके लिए उनके के पक्ष में फैसला आता है, विपक्ष में फैसला आता है या फिर कंपनी के अगेंस्ट फैसला आता है। और अगर हम आने वाले समय में और भी जो लोग इससे जुड़ना चाहते हैं तो वो उनको बिल्कुल सजेशन रहेगी कि korvio जैसे और भी बहुत सारे मार्केट में प्रोग्राम हैं, चलिए जैसे हम voscrow की बात करें या फिर और भी ऐसे एम टू एम सजेशंस होते हैं या फिर बहुत ऐसे एम टू एम प्रोग्राम होते हैं जिसमें आपको आईडी क्रिएट करनी होती है, अपने नीचे बंदे जोड़ने होते हैं। तो ऐसे प्रोग्राम्स के लिए हम आपको जोड़ने के लिए मना करेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं ये एक फ्रॉड ही होता है कुछ समय बाद जिसमें आपका पैसा डूब जाता है। अगर हम अब बात करें कि अब इसके प्राइस में पंप यानी अब इसके प्राइस में आपको बढ़ोतरी कब देखने को मिलेगी, तो दोस्तों उसके लिए जो korvio यानी DGT coin है उसे अपने प्रोग्राम या फिर जो इनकी टीम है उन्हें बहुत वर्क करना होगा, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम लाने होंगे, गेमिंग प्लेटफॉर्म्स लेके आने होंगे और बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट होंगे या फिर कुछ अच्छी cryptocurrency या ब्लॉकचेन के साथ इनको टाई अप करना होगा और नया कहीं ना कहीं से इन्वेस्टमेंट लाना होगा, तब जाके कहीं ना कहीं इसके प्राइस में आपको जंप देखने को मिलेगा। अगर इनकी टीम या फिर इनकी जो मैनेजमेंट टीम है अगर वो नए प्रोजेक्ट्स नहीं लेके आती है, नया इन्वेस्टमेंट नहीं लेके आती है, तो अब ये कहना बहुत मुश्किल होगा कि आने वाले कितने सालों में इसके प्राइस में आपको उछाल देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत क्रूशियल यानी बहुत मुश्किल समय चल रहा है, क्योंकि नए Investors नहीं आ रहे हैं, बिल्कुल इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है, सेलिंग प्रेशर बहुत ज़्यादा हावी है और बिल्कुल नए प्रोजेक्ट्स भी मार्केट में नहीं है, या फिर कॉइन बहुत अच्छे अच्छे ट्रेडिंग platform पे अगर लॉन्च करता है यानी DGT coin की अगर लॉन्चिंग होती है कहीं ना कहीं अच्छे platform पे, तो उससे नया पैसा आएगा, बाइंग और सेल होगी, तो हो सकता है कि उसकी वजह से आने वाले समय में आपको प्राइस में उछाल देखने को मिल जाए। लेकिन इनकी मैनेजमेंट टीम को भी बहुत कड़ी मशक्क़त करनी पड़ेगी, बहुत सारा वर्क करना पड़ेगा, तब जाके कहीं ना कहीं इसके प्राइस में उछाल देखने को मिलेगा। अगर टीम और इनकी जो ब्लॉकचेन platform है वो अगर काम नहीं करते हैं तो अब ये कहना बहुत आ, ये कहना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी कि korvio के प्राइस में अब आपको उछाल बहुत सालों तक नहीं देखने को मिलेगा। जो प्राइस है वो भारी गिरावट के साथ नीचे गिरता ही जा रहा है, point double zero one one five dollar के आसपास है, जो कि प्राइस किसी ज़माने में 10 से 15 डॉलर के बीच में होता था। तो आप देख सकते हैं कि हज़ारों परसेंट का जो लॉस लोगों को हो रहा है और अभी ये जीरो कितनी और ऐड होंगी पॉइंट के बाद ये भी कहना मुश्किल है, क्योंकि बहुत समय लगने वाला है, टीम को बहुत वर्क करना है। तो जो लोग इसमें इन्वेस्ट कर रखे हैं वो थोड़ी सी पैनिक सिचुएशन ना क्रिएट करें, अपने आप को होल्डिंग रखें, क्योंकि अब कुछ नहीं हो सकता है। आपने जो पैसे इन्वेस्ट किए थे वो रिटर्न आना तो अभी बहुत समय लगेगा। तो आपके कुछ हज़ार कुछ एक सौ में कन्वर्ट हो गए हैं तो उन्हें बेचकर आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। तो होल्डिंग बना के रखें, आने वाले समय में कितना समय लगेगा ये तो कहना मुश्किल होगा, लेकिन हो सकता है कि अगर इनकी टीम और ब्लॉकचेन के साथ अगर कुछ टाई अप हो जाए और बहुत अच्छे अच्छे ये प्रोजेक्ट्स मार्केट में लेके आ जाएँ तो कहीं ना कहीं प्राइस में उछाल देखने को मिलेगा। तब तक आपको होल्ड रखना है, क्योंकि उससे पहले और कुछ नहीं हो सकता है। तो नए Investors को बिल्कुल हमारी सजेशन है कि बिल्कुल इन्वेस्ट ना करें, और जो एग्जिस्टिंग Investors हैं उनको हम इतनी सलाह देंगे कि आप अपने कॉइन को होल्ड रखें, क्योंकि आपको बेचने से तो अभी कुछ मिलने वाला है नहीं। आने वाले समय बहुत क्रूशियल और भी हो सकता है, क्योंकि पॉइंट के बाद और भी ऐड जीरो ऐड जो जीरो है वो और भी होंगी। अभी पॉइंट के बाद सिर्फ पॉइंट डबल जीरो है। अगर हम हमारी प्राइस प्रेडिक्शन ये कहती है अगर इस तरीके से गिरावट आती रही तो पॉइंट के बाद थ्री जीरो, then point के बाद फाइव जीरो आने वाले समय में आपको देखने को मिलेगी। तो आप एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर होल्ड करके रखें, नया पैसा बिल्कुल भी ना इन्वेस्ट करें, ना ही नई नई आईडीज़ लगाएं जब तक कि मैनेजमेंट कहीं अच्छे ट्रेडिंग platform पे अपने कॉइन को लॉन्च नहीं कर देती है, या फिर डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स नहीं लेके आती है, या फिर गेमिंग platform नहीं लेके आती है, तब तक आपको इन्वेस्ट नहीं करना है। जब आपको प्राइस में उछाल देखने को मिले तब आप इन्वेस्ट करके अपना प्राइस एवरेज करके ज़रूर इससे बाहर निकलें। लेकिन आने वाले समय में हमारी आपको सलाह ही रहेगी कि ऐसे कॉइन्स थे और ऐसे प्रोजेक्ट्स से दूर ही रहें, और ज़्यादा जितना आप रिस्क ले सकते हैं, जितना आपका पैसा डूब जाए उसको आप वियर कर सकते हैं, यानी सह सकते हैं। अगर आपका एक दो हज़ार रुपये गुम हो जाए या फिर एक दो हज़ार रुपये इन्वेस्ट हो जाए, या फिर आपका या फिर आपका एक दो हज़ार रुपये गुम हो जाए या फिर एक दो हज़ार रुपये आपका लॉस हो जाए, तो आप उतना ही इन्वेस्ट करें, ज़्यादा लाखों में इन्वेस्ट ना करें, क्योंकि ऐसे प्रोजेक्ट्स कभी भी इन फ्यूचर फ़ायदा नहीं देते हैं। लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत प्रॉफिट देते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में बिल्कुल भी प्रॉफिट नहीं देते हैं। तो हमारी आप सभी Investors को या फिर जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनको हमारा ये सजेशन है कि आप ऐसे प्रोजेक्ट्स में कभी इन्वेस्ट ना करें। अगर आपको cryptocurrency में इन्वेस्ट करना है तो आप डायरेक्ट ट्रेडिंग platform जैसे बाइनेंस है, wazirx है, वहाँ जाके आप अच्छे जो कॉइन है जैसे बिटकॉइन है, उसके बाद बाइनेंस है, सोलाना है, इथेरियम है, आप ऐसे अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट करें जो कि ग्लोबली कॉइन है। ऐसे korvio जैसे कॉइन में इन्वेस्ट ना करें क्योंकि ये आपको लॉन्ग टर्म में लॉस ही देते हैं। जब तक प्रॉफिट होता है तब तक प्रॉफिट होता है, उसके बाद लॉस होना स्टार्ट हो जाता है और वही अभी एग्जिस्टिंग Investors को हो रहा है। दोस्तों अगर आप ये वीडियो हमारा देख रहे हैं या फिर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई और भी सजेशन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर अगर आप किसी कॉइन के ऊपर कोई इंडिविजुअल वीडियो चाहते हैं तो आप वो भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। हम आने वाले समय में उसके ऊपर वीडियो लेके आएंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.